हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Agra Sadar Bazar के famous mama Frankie chicken egg roll की रेसिपी। तो रेसिपी पसंद आए प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को।
Chicken egg roll बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका एक मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमें चाहिए वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च powder, one teaspoon mango powder यानी आमचूर पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून काला नमक यानी black salt, half teaspoon ज़ीरा कुटा हुआ, वन टीस्पून अनारदाना पाउडर और वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर। तो ये सभी मसालों को हम मिक्स कर लेंगे। आप इसको वेज फ्रैंकी में भी यूज़ कर सकते हैं। और ये मिक्स कर लिया, इसको साइड कर देंगे। अब हम चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। तो ये देखिए हमने 400 ग्राम यहाँ पर चिकन लिया है, छोटे छोटे पीसेस में कर लेना है, अच्छे से वॉश किया हुआ है। अब इसको हम मैरिनेट कर देंगे। आधा नींबू का जूस ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक आप इसमें कम ही ऐड करें क्योंकि जब हम इसको सॉसेज में पकाएंगे तो ऑलरेडी सॉसेज में नमक होता ही है। तो अब इसको मिक्स कर कर पंद्रह मिनट के लिए मैरिनेशन पर छोड़ देंगे। तब तक हम इसके जो पराठा बनता है उसका आटा तैयार करेंगे। तो उसके लिए हमें चाहिए दो कप मैदा। अब इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक, वन टेबल स्पून ऑयल, ये वेजिटेबल ऑयल है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम थोड़ा पानी लेंगे और इसका एक डो तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर सॉफ्ट सा डो लगा लेना है। जिस तरह से हम रोटी का डो लगाते हैं सेम उसी तरह से बनाना है। तो हमें इस तरह से अच्छे से इसको पंच कर लेना है ताकि एकदम सॉफ्ट सा डो तैयार हो, तो आपकी जो पराठा है वो भी एकदम सॉफ्ट बने। अब इसको रख देंगे हम रेस्ट पर दस मिनट के लिए। तब तक हम चिकन तैयार करेंगे। इसकी जो फ्लेम के लिए चिकन तैयार होगा वो कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर एक पैन रखा है, वन टेबल स्पून ऑयल डाल देना है। ऑयल गर्म हो चुका है तो अब इसमें हम चिकन ऐड कर देंगे जो हमने मैरिनेट कर कर रखा हुआ था। अब इसको हमें पाँच से छः मिनट अच्छे से कुक कर लेना है। छः मिनट हो हो चुके हैं, अच्छे से ये पक चुका है। हाफ कुक हो जाएगा ये। हाफ कुक हम जब इसमें सॉसेज ऐड करेंगे तब ये हो जाएगा। तो इसको साइड कर देंगे। और अब हम दूसरा पैन रखेंगे एक, इसमें डालेंगे हम वन टेबल स्पून ऑयल। और यहाँ पर हमने लिए हैं एक प्याज, इस तरह से ये देखिए स्लाइसेस इसके निकाल लिए हैं, ये चार चार पीसेस में निकाल लिए हैं।
और थोड़ा सा हम सौटे करेंगे कुछ सेकंड के लिए। अब इसमें हमें चिकन ऐड कर देना है जो हमने फ्राई कर कर रखा हुआ था। मिक्स करेंगे और अब ऐड कर देनी है हमें सॉसेज। वन टेबल स्पून हम ऐड करेंगे vinegar, one tablespoon soya sauce और two tablespoon hot red chilli sauce, three tablespoon हम इसमें टोमेटो केचप ऐड करेंगे, वन टेबल स्पून डालेंगे ग्रीन चिली सॉस और वन टीस्पून फ्रेंकी मसाला जो हमने स्टार्टिंग में बनाया था। और अब इसमें ऐड करेंगे हम यहाँ पर अजीनोमोटो यानी चाइनीज़ सॉल्ट। हाफ टी स्पून हमने इसमें अजीनोमोटो ऐड किया था। टू पिंच हम फूड कलर ऐड करेंगे स्ट्रीट स्टाइल बनाने के लिए और अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाई फ्लेम पर। रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE भी ज़रूर कर दीजिए। और यहाँ ले लेंगे हम वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और थ्री टेबल स्पून हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक स्लरी सी ये तैयार हो जाएगी। और अब इसको हमें ऐड कर देना है चिकन में। मिक्स करेंगे, एक मिनट पकाएंगे हाई फ्लेम पर। तो बस यहाँ पर ये चिकन ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। फ्लेम को हमें बंद कर देना है और इसको हमें कर देना है साइड। अब ऐड अब ले लेंगे हम ये जो रोटी का आटा हमने रेस्ट पर रखा था, तो इसकी रोटी बेल बेल लेनी है। बराबर बराबर क्वांटिटी क्वांटिटी के हम इसमें ये पेड़े तैयार करेंगे। जिस तरह से हम घर में रोटी बनाते हैं सेम उसी तरह से इसके जो रोटियां हैं वो तैयार करनी है। थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और इसको अब हम बेल लेना है। तो एक पतली सी रोटी बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पर रोटी बेल कर यहाँ पर हमने तैयार कर ली है। हमने एक तवा ले लिया, इसको फुल हीटेड है, उस पर रोटी डाल देंगे और दोनों साइड से हमें अच्छे से सेक लेना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि बच्चों को बहुत पसंद आती है और बहुत ही यमी और टेस्टी बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल बनती है। तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करें तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। तो यहाँ पर हमने एक रोटी तैयार कर लिया, इसी तरह हम सभी रोटियाँ तैयार कर लेंगे।
तो ये देखिए यहाँ पर हमारी सभी रोटियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। यहाँ पर हमने पांच रोल बनाने हैं, तो यहाँ मैंने पांच रोटियाँ बनाई हैं। और अब एक पैन रख देंगे, इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून ऑयल। ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें हमने जो रोटियां बनाकर रखी हुई थी वो रख देंगे। फ्लेम को हम स्लो टू मीडियम कर लेंगे। एक एग लेंगे और उसको इसके ऊपर डालेंगे और इस तरह से ये देखिए मिक्स कर देना है एग को रोटी के ऊपर। और अब हमें एक से दो मिनट सेकना है इसको दूसरी साइड से। फ्लेम को स्लो टू मीडियम रखें ताकि ये अच्छे से कुक हो जाए जो हमने एग लगाया है। तो यहाँ पर ये देखिए एक पराठा बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरह हम सभी पराठे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ देखिए हमारे सभी पराठे बनकर तैयार हो चुके हैं और सेम इसी तरह बनाए थे हमने। तो ये हमारी स्टफिंग रेडी है और ये हमने प्याज ले लिए हैं स्लाइसेस में कट कर कर बारीक बारीक, और सॉस है हमारे पास टोमेटो केचप और ये है फ्रैंकी मसाला। तो अब चलिए हम रोल को असेंबल करेंगे। तो यहाँ पर स्टफिंग रखेंगे, जितनी आप को पसंद हो आप उतना इसके ऊपर रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा रखा है और थोड़े से हम प्याज के जो स्लाइसेस बनाए थे वो रख देंगे। टू टेबल स्पून केचप डालेंगे जितना बच्चे पसंद करते हैं, थोड़ा सा फ्रैंकी मसाला। और अब इसको हमें रोल बना देना है। अब हमें ले लेना है बटर पेपर इस तरह से और इसको इसके ऊपर रोल कर देना है। सेम वही टेस्ट आएगा जो आप जाकर किसी भी स्ट्रीट स्टाइल पर खाते हैं। फोल्ड कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा एक रोल बनकर तैयार हो चुका है। बहुत ही यमी यमी सा है। तो इसी तरह हम सभी तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमारे सभी रोल बनकर तैयार हो चुके हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।